हेलो बच्चों, बच्चों अब हम करेंगे एक्सरसाइज 10.3 का क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन है कि split the following shapes into rectangles and find their areas. भाई अब सेम टाइप का क्वेश्चन अभी हम करके ही आए थे क्वेश्चन नंबर 10, तो कर लेते हैं इसको। हमें करना क्या है, इन shapes को rectangle में कन्वर्ट करना है पहले, then उनका Area निकालना है। तो करेंगे कैसे, देखो यहाँ पे हमारे पास क्या चीज़ है, सारी साइड्स गिवन है। पिछले वाले में सारी साइड्स गिवन नहीं थी, तो हम इसको कैसे कर सकते हैं। देखो इसको या तो आप ऐसे काट लो या ऐसे काट लो, बात एक ही है आपके लिए। तो हम इसको ऐसे कर लेते हैं, चलो ठीक है। तो हमारे पास ये एक शेप आ गई, ये है एक rectangle आर वन और ये बन गया एक rectangle R two. Okay then देखो हमें सामने की साइड चाहिए, ये सामने की टू है तो ये भी टू होगी। अब ये हमें चाहिए क्योंकि सामने की ये है एट एंड ये है टेन, तो टेन तो ये पूरी थी, तो इसको भी हम क्या करेंगे, ये कितनी हो जाएगी एट। ओके ये कितनी है टू, ये है टू, तो सामने की भी टू होगी। ओके जी, तो यहाँ पे क्या हुआ कि हमारे पास सारी साइड्स आ गई और rectangle आ गए। अब इसका Area बना लेते हैं। आर वन का Area क्या आएगा हमारे पास, एक साइड है टू सेंटीमीटर एंड दूसरी साइड है हमारे पास, ये जो पूरी लगाओगे आप तो ट्वेल्व सेंटीमीटर। ओके तो ये सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा एंड ये आएगा twenty four centimetre square. Okay next हमारे पास Area निकालना है are to का। तो एक साइड कितनी है एट की एंड दूसरी साइड कितनी है टू की, और ये हो जाएगा, ठीक है। तो टोटल में Area निकालना होगा इस फिगर का, तो भाई R one plus R two कर दो, कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर प्लस में सिक्सटीन सेंटीमीटर स्क्वायर, यही होगा। और ये कितना आ जाएगा forty centi forty centimetre square. Clear. अब नेक्स्ट करते हैं इसके आगे, देखिए अब करते हैं बच्चों ये वाला पार्ट। देखो इसके अंदर क्या करना है, अब हमारे पास ये फिगर ऐसे गिवन है तो उसको काट लेते हैं, बट यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे rectangle नहीं बनेगा, जो मर्जी कर लेना जैसे मर्जी, क्योंकि यहाँ पे जो साइड्स है वो ऐसे गिवन है कि इसको आपको कहीं से भी स्प्लिट करोगे वो स्क्वायर बनेगी ही बनेगी। ओके तो यहाँ पे मैंने डिवाइड कर लिया इसको, मान लो भाई एक आर टू मान लो, इसको आर थ्री मान लो, इसको आर फोर मान लो एंड इसको आर फाइव मान लो। तो हमारे पास कौन कौन सी साइड नहीं है, ये वाली, ये वाली, ये वाली, ये वाली, तो आमने सामने की साइड बराबर ही होगी, तो सारी की सारी क्या हो जाएगी, ये भी सेवन, ये भी सेवन, ये भी सेवन। तो देखो rectangle आपका किसी भी वे में नहीं बनेगा, बट कोई बात नहीं, Area तो निकलेगा। तो यहाँ पे हमारे पास कितने rectangle, कितने स्क्वायर आ गए, पाँच, तो पाँच स्क्वायर आ गए। तो देखो कैसे निकालेंगे Area, एक ही बार में निकाल लेंगे Area पाँच स्क्वायर है, ओके जी। देन इसको हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, जो हमारा स्क्वायर का एरिया होगा। एक स्क्वायर का एरिया कितना है, साइड इंटू साइड होता है, यानी कि सेवन इंटू में सेवन, और क्या है ये सेंटीमीटर स्क्वायर, तो ये कितना होगा फाइव इंटू में फोर्टी नाइन सेंटीमीटर स्क्वायर, यही होगा ना भाई। एक का एरिया ये, एक का एक का एक का एक का ये, ऐसे करके निकालोगे तो यही आएगा seven into seven forty nine into ये। अब ये कितना हो जाएगा हमारे पास, इसको कर लो नौ पंजे पैंतालीस, चार पाँच दो सौ पैंतालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। ओके, अब देखो अगला, अगला इससे भी ज़्यादा इजी है, वही चीज़ कि हमें करनी क्या है। देखो इसको स्प्लिट करना है rectangle में, सिंपल चीज़ है, यहीं से कर दो तो क्या होगा, एक rectangle ये और एक rectangle ये, तो आर वन का एरिया क्या आएगा हमारे पास, आर वन का देखो एक साइड पाँच की है, पाँच सेंटीमीटर, और एक साइड कौन सी है, ये वाली ना, तो ये कितनी है वन, और ये है हमारे पास सेंटीमीटर स्क्वायर, तो ये हो गया फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। ऐसे ही आर टू का निकाल लो, आर टू का देखो क्या आएगा, एक साइड हमारे पास कितनी गिवन है फोर की, ये फोर है हमारे पास, <clears throat> और दूसरी साइड कितने की गिवन है वन की, यही तो rectangle है पूरा, तो ये हो जाएगी which is equal four centimetre square. दोनों को ऐड कर लेते हैं, फाइव प्लस में four equal to nine centimetre square total में। ओके, तो ये था क्वेश्चन नंबर इलेवन। अब इस एक्सरसाइज का एक ही क्वेश्चन रह गया, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, उसे ख़त्म करते हैं, देन ये एक्सरसाइज ख़त्म एंड द चैप्टर हमारा ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you.